शावन माह में सुमवार का व्रत करने वाले भत्तों के लिए प्रस्तुत है सावन सुमवार की ये पवित्र पौरानिक कथा शावन सुमवार की कथा के अनुसार अमरपुर नगर में एक धनी व्यापारी रहता था दूर दूर तक उसका व्यापार फैला कुआ था, नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मान सम्मान करते थे इतना सब कुछ होने पर भी व्यापारी अंतर मन से बहुत दुखी था क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था दिन रात उसे एक ही चिंता सताती रहती, उसकी मृध्यों के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धन संबत्ती को कौन संभालेगा पुत्र पाने की इच्छा से वो व्यापारी प्रती सुमवार भगवान शिव की व्रत कूजा किया करता सायमकाल को व्यापारी शिव मंदिल में जाकर भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाया करता था उस व्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन पार्वती जी ने भगवान शिव से कहा हे प्राणनात ये व्यापारी आपका सच्चा भरत है कितने दिनों से ये सुमवार का व्रत और पूजा नियमित कर रहा है भगवान आप इस व्यापारी की मनुकामना अवश्य पूर्ण करे भगवान शिर्म ने मुस्कुराते हुए कहा हे पारवती इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है प्राणी जैसा कर्म करते हैं उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है इसके बावजूर पारवती जी नहीं मानी उन्होंने आग्रह करते हुए कहा नहीं प्राणात आपको इस व्यापारी के इच्छा पूरी करनी ही होगी ये आपका अनन्य भक्त है प्रती सुमबार आपका विधिवत प्रत रखता है और पूजा अर्जना के बाद आपको भोग लगा कर एक समय भुजन प्रहन करता है आपको इसे पुत्र प्राप्ती का बर्दान देना ही होगा पारवती जी का इतना आग्रह देखकर भगवान शिब ने कहा तुम्हारे आग्रह पर मैं इस प्राप्ती का बर्दान देता हूँ लेकिन इसका पुत्र सोला वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा उसे राख भगवान शिब ने स्वपन में उस प्राप्ती का बर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रखने की बात भी बताई भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलबायू की चिंता ने उस खुशी को नश्क कर दिया व्यापारी पहले की तरह सोंबार का विधिवत व्रत करता कुछ महीने पश्चार उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुशियां भर गई बहुत धूम धाम से पुत्र जन्म का समारुख मनाया गया व्यापारी को पुत्र जन्म की अतिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र के अलपायों के रहसे का पता था ये रहसे घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान प्राम्हणों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारह साल का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारण सी भीजने का निश्चे किया गया व्यापारी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारण सी छोड़ा अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री विश्राम के लिए ठहरते वहीं यक्य करते और ब्राम्हण को भुजन कराते लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा के खुशी में पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण पहुच जिंति था उसे इस बात का भर सता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वो विवा से इंकार न कर दे इससे उसकी बदनामी भी होगी वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिष्क में विचार आया उसने सोचा क्यों ने इस लड़के को दूलह बना कर राजकुमारी से विवाह करा दूँ विवाह के बाद इसे धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले आऊँगा वर के पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालच में वर के पिता की बात स्विकार कट ली अमर को दूले के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवाह करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लौट रहा था तो सच नहीं चिप सका और उसने राजकुमारी की ओढ़नी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्री का तुम्हारा विवाहतों मेरे साथ हुआ था मैं थो वारणसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नविवक की पत्नी बनना पड़ेगा वो काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओर्थी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ वारणसी पहुच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ाई शुरू कर दी जब अमर की आयू 16 वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यग्य किया यग्य की समापती पर ब्राम्भनों को भोजन कराया और को अन्यवस्त्र दान दिये राज को अमर अपने शयनकक्ष में सो गया शेव के बरदान के अनुसार शयना वस्था में ही अमर के प्राण पकहिर उड़ गये सूर्योतर पर मामा अमर को म्रत देखकर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एकत्र होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाप करने के स्वर्ष समीब से गुजरते कुए भगवान शेव और माता पारवती ने भी सुने पारवती जी ने भगवान से कहा प्राण नात मुझे इसके रोने के स्वर्ष सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति के कष्ट को अवश्य दूर करे भगवान शेव ने पारवती जी के साथ अद्रश्य रूप में समीब चाकर अमर को देखा तो पारवती जी से बोले पारवती ये तो उसी व्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष के आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो चुकी पारवती जी ने फिर भगवान शेव से निवेदन किया हे प्राणनात आप इस लड़के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र के मृत्यू के कारण रो रू कर अपने प्राणों को त्याग देंगे इस लड़के का पिता तो आपका परमभक्त है वर्षों से सोंबार का व्रत करते कुए आपको भोग लगा रहा है पारवती जी के अग्रह करने पर भगवान शेव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वो जीवित होकर उठ पैठा शिक्षा समाप्त खरके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते कोई उसी नगर पहुँचे जहां अमर का विवाह हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीब से गुजरते कोई नगर के राजा ने यग्य का आयोजन दिखा राजा ने अमर को तुरंत पैचान लिया यग्य समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिख उन्हें महल में रखकर बहुत सा धन वस्त्र देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनी को को भी साथ भीजा दिपचंद ने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर भीज कर अपने आगमन की सुचना थी अपने बेटे अमर के जीवित वापस लोटने की सुचना से व्यापारी बहुत प्रसंद हुआ व्यापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वयम को एक कमरे में बंद रखा था भुगे प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतिक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण ड्याग देंगे व्यापारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुंचा अपने बेटे का विवाह का समाचार सुनकर पुत्र वधु राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसके खुशी का ठिकाना न रहा उसी रात भरवान शिव ने व्यापारी के स्वपन में आकर कहा हे श्रेश्ठी मैंने तेरे सुमवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू बदान की है व्यापारी बेहत प्रसन्न हुआ सोंबार का व्रत करने से व्यापारी के घर में खुशिया लोटाई शास्त्रों में लिखा है कि जो स्त्री पुरुष सावन के सोंबार का विधिवत व्रत करके व्रत कथा को सुनते हैं उनकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती है